नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि तिरासी तेजस फाइटर जेट के लिए डील होनी थी और मैंने कई बार आपको बताया कि इस साल के अंत तक इसकी डील हो सकती है और साथ ही मैंने आपको बताया था कि लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर की डील भी इस साल के अंत तक हो सकती है, जो 100 से 150 की संख्या में खरीदे जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, जब तक डील हो ना जाए तब तक इसे यही माना जाएगा कि अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन दोस्तों, अगर प्रधानमंत्री भी इसके बारे में बात कर दें तो फिर बात फाइनल ही समझी जाती है। तो कल प्रधानमंत्री ने क्या कहा उसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लाल किले से तिहत्तरवें इंडिपेंडेंस डे पे इंडिया को संबोधित कर रहे थे तो उस समय उन्होंने कहा कि LCA Tejas एयरक्राफ्ट और लोकली बना अटैक हेलीकॉप्टर की डील जल्द ही हो सकती है, यानी कि इनसे हमें बेनिफिट मिलेगा, ये उनका कहना था। तो इसका मतलब यही है कि अब इनकी डील फाइनल होगी। और साथ ही दोस्तों, ये पहली बार हुआ है कि LCA Tejas एयरक्राफ्ट या फिर लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर का जिक्र किसी भी इंडिपेंडेंस डे स्पीच के दौरान किया गया हो। और आपको बता दें कि Indian air force 83 indigenous light combat aircraft Tejas, जो कि एम के वन ए वर्जन है, उसे खरीदना चाहती है और इसे एच ए एल से खरीदा जाएगा और ये डील 5.2 बिलियन डॉलर की होगी। और L C A mark one A variant L C A mark one से ज़्यादा कैपेबल होगा। और वैसे तो दोस्तों मार्क वन ए के अंदर बहुत ज़्यादा खूबियां हैं। मार्क वन के ऊपर लगभग ये 40 मेजर और माइनर इंप्रूवमेंट की गई हैं, लेकिन अगर मेन हम बात करें कि क्या इंप्रूवमेंट है तो वो इसके अंदर दोस्तों active electronically scanned array radar लगा है, जिसका सीधा सा मतलब है कि अब एनिमी के एयरक्राफ्ट की डिटेक्शन ज़्यादा दूरी से हो सकेगी और ज़्यादा इसकी रेंज बढ़ जाएगी और जैमिंग के खिलाफ भी इसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी और साथ ही हर सोर्टी के अंदर इसका टर्न अराउंड रेट फास्टर होगा। वहीं दोस्तों, जहां लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर की बात आती है तो कहा जा रहा था कि जैसे ही इसके लिए सिग्नल मिलता है तो बेंगलुरु में इसका प्रोडक्शन तेज हो जाएगा, यानी कि इसके प्रोडक्शन की सारी तैयारियां पूरी है और प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। और अभी चूंकि दोस्तों दो LCH ने सोर्टी भी ली लद्दाख के अंदर और अपाची अटैक हेलीकॉप्टर के साथ में इन्होंने जॉइंट पेट्रोलिंग की और टारगेट के ऊपर फायर भी किया, तो यानी कि ये पूरी तरह से तैयार है प्रोडक्शन के लिए। तो अब दोस्तों इनका प्रोडक्शन जल्दी शुरू हो जाएगा और LCA Tejas M K one A भी जल्दी आने शुरू हो जाएंगे और अगले चार से पाँच सालों के अंदर जब डील हो जाती है तो ये इंडक्ट भी कर लिए जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों मीडियम वेट फाइटर पे ऑलरेडी काम चल रहा है, तब तक दोस्तों उसकी भी तैयारी शुरू हो जाएगी प्रोडक्शन के लिए और फिर दोस्तों जल्द ही हमें मीडियम वेट फाइटर भी मिल जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों fifth generation fighter aircraft AMCA का भी काम चल रहा है। तो ऐसे में दोस्तों अब इंडिया ने एक स्पीड पकड़ ली है, ये तय है कि ये सारे फाइटर जेट क्रम वाइज आएंगे। और साथ ही दोस्तों जहां तक बात है twin engine deck based fighter jet की नेवी के लिए, तो उसका काम भी शुरू हो चुका है। अभी उसका डिज़ाइन भी बताया जा रहा है, पूरा कर लिया गया है, लेकिन और उस पर बहुत सी चीज़ें करनी है क्योंकि उसकी घोषणा थोड़ा पहले ही की गई थी जब हमने LCA Tejas के सारे टेस्ट पूरे कर लिए थे नेवल वर्जन के। तो ऐसे में दोस्तों अब ये नहीं कहा जा सकता कि MMRCA India finally करेगा या नहीं, डिपेंड करता है, लेकिन ये ज़रूर है कि हमारे पास ज़्यादा संख्या के अंदर तेजस फाइटर जेट ही होंगे। धन्यवाद, जय हिंद।